नमस्कार दोस्तों मैं हूँ विनोद और आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप MS Word के अंदर किस तरीके से Drop Cap Option का यूज़ कर सकते हैं आप example के तोर पर यहाँ पर देखेंगे हमने यहाँ पर दो तरीके का Drop Cap यूज़ किया हुआ है इसका mostly आपने यूज़ देखा होगा न्यूज़ पेपर्स के अंदर जो भी English के न्यूज़ पेपर्स होते हैं उसमें आपने Drop Cap का यूज़ देखा होगा आपको सब्सक्राइब करें और उसके बगल में जो आपको बैल आइकन दिखाई दे रहा है उसे प्रेस करें ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक हमें पर पहुंचती रहे एकसल इन्फो टेक के द्वारा बनाई गई अन्य सभी वीडियो जैसे की MS Office, Corridor, Photoshop, Teleprime, इत्यादी की प्लेलिस्ट के लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी सबसे पहले हैं इन सभी डाटा को क्लियर कर लेते हैं क्लियर करने के बाद यहाँ पर आपको एक कमांड डालनी है is equal to randrand लिखना है shift के साथ bracket को open करना है bracket को close करना है और प्रेस करना है enter इसकी जगा पर आप अपना कोई data भी ले सकते हैं जिसमें आप drop cap का use करना चाहते हैं अब आप देखेंगे drop cap option अभी present time में hide है अभी ये show नहीं हो रहा ये show तब होगा जब हम किसी paragraph पर click करेंगे जैसे माल लिजे हमने पहले paragraph पर यहाँ पर click कर दिया जैसे हमने यहाँ पर click किया तो आप देखेंगे हमारा drop cap यहाँ पर highlight हो गया इस पर जैसे हम click करेंगे तो आप देखेंगे हमारे सामने तीन तरह के drop caps आपको दिखा रहा है जिसमें सबसे पहला है none कि आप इसमें drop cap का use नहीं करना चाहते हैं दूसरा आप देखेंगे drop it है इस पर अगर आप click करेंगे तो आप देखेंगे आपका drop cap यहाँ पर use हो गया इसके बाद तीसरा option आप देखेंगे यहाँ पर in margin है यानि यह margin के हिसाब से आपका drop cap यूज होता है तो सबसे पहले इस पर जैसे आप click करेंगे तो यह basically आपका drop cap यहाँ पर use हो गया second paragraph को click करके अगर मैं यहाँ पर दूसरा drop cap यूज करके आपको दिखाओं तो यह basically margin के हिसाब से यहाँ पर adjust हो रहा है इसका margin अगर आप देखेंगे तो paragraph से यह आपका data हटकर है तो इस तरीके से आपका यहाँ पर drop cap यूज होगा इसके अलावा यहाँ पर नीजे की तरफ अगर आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक option दिखाई देगा drop cap option का इस पर जैसी आप click करेंगे तो वही तीनों option आपको यहाँ पर भी नज़र आएंगे इसके अलावा इसके अंदर कुछ आपकी settings है जिसको आप अपने हिसाब से modify कर सकते हैं जैसे माल लीजे सबसे पहले अगर हम बात करें font की तो यहाँ पर जो भी font हमारा अभी आ रहा है उसका नाम है plus body इसके अलावा अगर आप font change करना चाहते हैं तो इस पर click करके आपको कुछ font यहाँ पर दिखाई देंगे जिसमें से आप किसी भी font का use कर सकते हैं जैसे माल लीजे हमने यहाँ पर heading cs ले लिया heading cs लेने के बाद हम यहाँ पर ok कर देते हैं ok करने के बाद आप देखेंगे इसमें हलका सा change आया है मैं कोई दूसरा font ले करके आपको दिखाता हूँ ताकि आपको इसमें changes समझ में आए तो यहाँ से हमने इस पर click किया यहाँ से हम कोई दूसरा font ले लेते हैं जैसे माल लीजे हमने यहाँ पर use करके font है वो select किया और जैसे हम यहाँ पर ok प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे font का style आपका यहाँ पर बदल गया पंटल z करने के बाद हम पीछे चले जाएंगे उसके बाद फिर से इसी option पर हम जाएंगे drop cap option पर और नीचे की तरफ आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने दिखाए देगा line to drop अब इसका use कैसे किया जाएगा तो इसका use करने के लिए हम पहले वाले drop cap पर आजाते हैं यहाँ पर आप देखेंगे अभी फिलाल हमने 3 paragraph का यहाँ पर drop cap का use किया हुआ है अगर आप इसे कम करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर जाएए drop cap option पर जाएए और यहाँ पर 3 की जगाँ आप यहाँ पर 2 कर दीजे 2 करने की बाद जैसे आप इसे ok प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे आपका drop cap यहाँ पर सिर्फ 2 lines को cover कर रहा है 3 lines को cover नहीं कर रहा है यहाँ से आप इसकी settings को change कर सकते हैं इसके अलावा यहाँ पर नीचे की तरफ अगर आप जाके देखेंगे तो next option आपका distance from text यहाँ आपका drop cap है वो text से कितना distance में होना चाहिए तो यहाँ पर फिलाल 0 लिया हुआ है अगर आप इससे बढ़ाना चाहें तो माली जम ने यहाँ पर 4 ले लिया 4 लेने के बाद जैसे हम यहाँ पर ok प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे इसका distance कितना जादा increase हो गया तो इसके distance को आप यहाँ से easily manage कर सकते हैं फिलाल इसको हम 0 रख करके ok कर देते हैं तो आपने देखा इस तरीके से drop cap option का use किया जाता है अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को like, comment, share जरूर कीजिएगा धन्यवाद